अब दोगो बच्चों अब हम आजाते हैं SP3 hybridization, SP3 शंकर, तो दोगो SP3 hybridization means mixing of 1S orbital and 3P orbitals of outermost shell of an atom 2, 4, 4 new orbitals which are called SP3 hybrid orbitals and this process is called SP3 hybridization, सबने बच्चों कि किसी भी atom के outer most shell की 1S orbital और 3P orbitals इनकी intermixing होती हैं और कुल मिलाके कितनी new orbitals बनेगी जब 4, तो इन new orbitals को बोला जाता है SP3 hybrid orbitals और इसको बोलेंगी, इस process को बोलेंगे SP3 hybridization, तो हम इस hybridization को अगर short में लिखें तो इस तरह से लिख सकते हैं कि atomic orbitals कितनी हैं हमारे पास, एक तो है NS और 3 आप देख रहे हैं ये NP orbitals हैं, NPS, NPY, NPJ, तो फुल मिलाके 4 atomic orbitals participate करेंगी इस hybridization हैं, hybrid orbitals जो बनेगी, total वो कितनी होगी 4, जबहें हम बोलेंगे SP3 hybrid orbitals, यहां तक आप समझ गए, इनका जो bond angle होगा hybrid orbitals के बीच का, वो होगा 109 degree 28 minute का, यह हम इसी को लिखते है 109.5 degree, समझ गए यहां तक, फिर आप स्ट्रक्चर आप मॉनिकीन, इस hybridization के कारण, जो मॉनिकीन बनेगा, उसका structure क्या होगा, तो वो होगा tetra hydral चक्रस पर जीए, अगर सारे जो hybrid orbitals हैं, वो sigma bond बनाते हैं, तो फिर वो regular tetra hydral structure होगा, लेकिन अगर उनके loan pair आ जाएंगे, तो फिर वो, जो है उनका structure होगा, वो regular tetra hydral ना होकर, एक दूसरा structure कुछ भी होगा, जो कि उसके loan pair, number of loan pairs पर depend करेंगा, और इसके जो examples हैं, जैसे CH4 है, C2H6 है, ammonia है, H2O है, HF है, समलगे न, ammonia line है, hydronia line है, NH2 minus है, CH3 minus है, इस तरह के कुछ है, जो है, ions या ammonia जो आते हैं को, पहले आते हैं लोट करेंगे, अब देखा बच्चो, अब हम इसमें exam करेते हैं, CS4, हम जानते हैं, electronic configuration 1S2, 2S2, 2P2, electronic configuration आप outer most से, last orbit का, हम configuration लिखते हैं, अब होगे, ground state में, 2S2, 2P2, excited state में, यह electron excited होगे होगे, खुल मिलाके, 4 unpaired electrons होगे, अब hybrid state आएगी कि यह 4 orbitals, 1S2, 3P orbitals, mixing और खुल मिलाके, यह बन गें, 4S3, 3 hybrid orbitals, और जब CH का formation हुआ, तो एक-एक edge, हर एक electron के साथ क्या कर रहा है, इस तरह से pairing कर रहा है, और खुल मिलाके, 4 edge bonded होगे, हम इसका molecular diagram देखे, यह हम इसका orbital diagram देखे, तो orbital diagram में बस आपको क्या होगे, यह है 2S1 और यह है 3P orbitals, to be x1, to be y1, to be z1, यह 4 orbitals intermixed हुनी, तो फुल मिलाके, इतनी बन गही, 4S3 hybrid orbitals, 1, 2, 3, 4, ओके, यह इस तरह से oriented होती है, space में, कि इनके बीज का जो angle है, अगर मैं इनका structure इस तरह से आपको बताऊ, तो वो इस तरह से होगी, यह इस तरह से oriented होती है, 1, 2, 3, यह तो हो गई, और एक ऐसा होगा, चाहे उसको ऐसा देखें, चाहे ऐसा देखें, चाहे ऐसा देखें, वो tetra hydra होगा, और यह जो angle होगा, यह कुल मिलाके कितने का होगा, 109.5 degree का, सब्यों बत्यों, तो इस तरह से, जब इसका regular tetra hydra structure बनेगा, तो इस तरह से यह four hybrid orbitals होगी, अब यह जो orbitals हैं, यह hydrogen के साथ हैं, इस तरह से, यह hydrogen यहाँ, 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 फुल मिलाके, ऐसे चाह hydrogen bonded हो गए, और यह जो structure बना, आप देख रहे हैं कि यह एक sigma bond है, यह है, यह है, यह है, और इन hybrid orbitals के बीच का जो angle है, 109.5 degree, और इस तरह से यह regular tetra hydra structure होगा, तो इसमे सारे bonds एक से हैं, इससे कि इसमे बिल्कुर regular tetra hydra structure होगा, तो यहां तक बाद समझी का होगा, आप इसे route करें, अब देखो बच्चोड, अब हम आ जाते हैं NH3 में, इसमें भी SE3, इस molecule में भी कौन सा hybridization है, SE3, मैंने आपको एक formula बताये था, hybridization, calculate करने का, उस formula से भी निकालोगे, तो इसमें आएगा, SE3 hybridization, अब हम इसका configuration 1S to 2S to 2P3 है, ग्राउंड state का यह configuration है, चुकि यहां पर 2D तो हो नहीं सकती, इसलिए इसमे electron excited नहीं होगा, और अगर होगा भी तो भी एक pair तो रहे गई ही रहेगा electron का, अगर अगर हम इसको excited करते हैं, यहां करने, तो भी एक pair रहेगा, मंदद 2-10 unpaired electrons, जो है nitrogen में वो कितने हैं, 3 और वही excited state में भी रहेगी, तो जो excited नहीं हुआ और जो paired state में है, उसे हम जानते हैं, इसका मन्दब है, कि जो इसकी hybrid state होगी इसमें, तीन तो unpaired orbitals हैं, unpaired electron वाली hybrid orbitals हैं, और एक है low pair वर जानते हैं, यह हम इसे low pair रहे जाते हैं, अब इन तीन unpaired electrons से 3 hydrogen इसकर से pairing करते हैं, अब हम आ जाते हैं, इसका orbital diagram बना है, यह है 2s2, दो electron से इसके, और यह है 2x1, 2py1, 2p पुल बिला कि यह 4 orbitals hybrid हुई, तो यह बनने 4 hybrid orbitals, जिनने से एक में तो lone pair है, तीन में unpaired है, electrons हैं, अब यह जो overlapping होगी, तो इस तरह से team तो hydrogen इस तरह overlap कर रहे हैं, और एक में है lone pair, चुकि इसके lone pair है, यह ही nucleus related है, तो उसका cloud काफी फैला होता है, फैला होने के कारण यह जो bonded pair यहां थोड़ा सा contract होते हैं, और इस तरह से contraction के पार, यह bond angle यहां 109.5 degree का होना था, वो degree जो के कितना होगया 107.5 degree का हो, और आप जो structure देखे का, वो इतना देखे हैं, आप तो यह trigonal pyramidal structure दिख रहा है, समझे है ना, geometry कहीं यह teta header दिख रहा है, लेकिन इसका यह actual structure देखो अब देखो बच्चों, अब हम आजाते हैं, एक्स्ट्वो में हैं, एक्स्ट्वो में हैं, एक्स्ट्वो का सेंट्राल एक्टम है, ऑक्सीजन, 1s2, 2s2, 2p4, अब चुकि 2d तो होती ही नहीं, इसकी excited state भी यही रहेगी, पुल मिला के यह hybrid orbitals बनाएंगे, तो two orbitals में तो है low pair, और two orbitals में है unpaired electrons, अब h2 का जो formation होगा, तो यह होगा two lone pairs, और यहां पर दो hydrogen इस तरह से, जो है, उसमें क्या करेंगे, ओबर लगी, अब यहां पर अगरा हम आज़ाएंगे, तो यह है 2s4, 2px, यह तो दो-दो electrons से भरे हुएं, यह दो orbital हैं, जिसमें एक-एक unpaired electrons हैं, तो कुल मिला के four hybrid orbitals ब यहां पर यहां पर यह 2 lone pairs हैं, और वाकी यह 2 kya बली है, bonded pairs, अब यहां पर चुबी, 2-2 lone pairs हो गए, तो यह जो है, और चाहता हां, hybrid bonded pairs को और क्या करेंगे, जो है, दबाएंगे, तो ऐसे में यह angle और नीचे चला जाएगा, 104.5 degree का रह जाता है, और यह B-save देके का, B-save, तो आप यहां तक समझ गए होगे तो बस इतना याद रखेना है वी सिर्ट इस डिखे रहा है तो यहां तक दा समझ गए आप इसे नोग करें अब यह बच्चो अब हमाँ जाता है है C, H3, C1, C3 इसमें जो पर-Carbon है इसकी hybrid state है SP3 और हम जानते हैं कि SP3 जो Carbon होते हैं समझे नोग उसमें 4 unpaired electrons होते हैं तो यह 2 Carbon होगए, यह Carbon मुसरब दो मतलब यह है SP3 Carbon, यह है SP3 Carbon अब 2 Carbon में से जो हर एक Carbon के 3 orbitals जो hybrid orbitals हैं वो तीन hydrogen से bonded होगए ठीक यहां पर ऐसा ही आता है अब जो एक-एक hybrid orbital बच्ची है दोनों Carbon की उनके बीच में यहां पर तो बच जाता है क्या सिख्मा को होते हैं मतलब यह बाट यह है और 123 यह हर एक Carbon तो अगर उसका Orbital Diagram से लेखें समझें न, Orbital Diagram में यह Carbon है एक यह Carbon यह चार इनकी क्या है यह हर एक यह है SP3 Hybrid टिक है Orbital तो इस तरह से दोनों Carbon एक एक hybrid orbital से तो इस तरह से पेडिंग करके और यह क्या बनाएंगे σिख्मा को प्रते एक Carbon में आप देख रहे हैं कि तीन hybrid orbitals जो हैं वो hydrogen से overlap कर रही है और इस तरह से तीन यहां hydrogen ती वहां और यह बन गया हमारा Di-Tetra Hydra Structure तो इस तरह से जो है यह इत्हें में structure होता है यह जो लेंग होती है तार्वन तार्वन के बीच की यह होती है 1.54 एंग स्ट्रोंग की तो इस तरह से यह था कुल में लगके SP3 hybridization तो इस तरह तक आपने तोट कर लिए अब इसको अब देखो बच्चो नेक्स्ट आते हैं SP3 hybridization SP3 hybridization का मितलब क्या हुआ कि mixing of 1 S 3 P orbitals and 1 D orbitals तोटल मिला कि इतनी Atomic Orbitals Participate हो रहे हैं तोटल पार्टिस्पेट कर रहे हैं तोटल पार्टिस्पेट कर रहे हैं यह 3 तो 4 और यह 5 तो 5 Atomic Orbitals होंगी इसमें Hybridization में Hybrid जो Orbitals बनेगी वो 5 होंगी थे हो क्योंकि जितनी Atomic Orbitals Participate करेंगी इतनी ही Hybrid Orbitals अब आते हैं Bond Angle अगर पिकुल Perfect Condition है मतलब यह है कि 5 Sigma Bond अगर है तीक है और Regular Structure है तो उसमें जो Angle देखेंगी तो आपको 3 दिखेंगे 180 का 1 देखेंगा और 90 डिगरी के 6 दिखेंगे लेकिर अगर यह Structure जो है Sigma Bonds अगर कम होंगे और Lone Pairs बढ़ते हैं तो फिर अलग-अलग Bond Angles होंगे लेकिर Perfect Structure जब को Lone Pair ना हो जैसे PCR Type में आप देखोंगे तो यह Angles बनाएं जो Structure हो Monitoon होगा वोगा TIE Bonal Paramedal Structure जब 5 Sigma Bonds होंगे मतला 5 ते 5 Hybrid Orbitals जो है Sigma Bonds बनाती है जब 4 Sigma Bonds होगा और एक Lone Pair आएगा तो C-South Structure होगा जब 3 Bonds Sigma बनेंगे तो PCF होगा और जब 2 Sigma Bonds होगे तो Linear होगा बाकि जितने Sigma Bonds शोड़ दे तो तो तिने वागी क्या बचेंगे Lone Pairs Example है इसे PCL5 PF5, SF4 IF3, XCF2 यहां पर आप देखो के 3 Lone Pairs होगे, यहां पर 2 Lone Pairs होगे, यहां 1 Lone Pair होगा, यह मैं कोई Lone Pair नहीं होगा, तो इस तरह से हम solve में इसको समझते हैं, पर हम इंके examples लेखे, पहले आप इसको अब देखो बच्चो, SP3D Hybridization का एक example यहां पहला PCL5 Phosphorus का electronic configuration 1 S to 2 S to 2 P6 3 S to 3 P3 electronic configuration हमने ground state में लिया 3 S to 3 P3 3D 0 3rd orbit में 3DD होती है जब excited state आती है तो 3 S to 1 electron excited होकर कहां पहुंच गया 3D में एक first excitation हो और पुल में आती है कितने electron unpaired हो गए तो यह electrons unpaired होए 5 electrons unpaired है अब जब hybrid state बनाएगी तो हम इन 5 orbitals को एक साथ लीदेगी PCL 5 बनेगा तो इस तरह से हर एक unpaired electron से एक एक chlorine pairing करता है और खुल मिलाके एक phosphorus के तकने chlorine से बुड़ गया bonded होगा 5 इस तरह से phosphorus में trigonal paramedal structure by paramedal structure होगा एक paramed trigonal paramed अगर हम ना तो ऊपर और और एक paramed नूचे बन जाएगा तो यहां जो यह वाला है equatorial position में equatorial position में equatorial position में उपर और नूचे की तरफ तो यह कितने का है 180 degree का पुड़ा यहां से यह कि यहां तक का 90 degree के आपको बता दू 90 degree के आप देख रहे हैं कि यह और इस के बीच का मतलब यह जो trigonal structure बिख रहे है यह ऐसे हो और यह ऐसे है तो यह और इस के बीच का जो 3 नीचे बनेगे और 3 90 degree के एंकल्स कहा है उपर तो कुल मिलाके यह कितले हो गए 6 तो 90 degree के हो गए 3 120 degree का है 1 80 degree का 1 है यह बता तो कि axial की bond length और equatorial bond length अलग अलग होती है यहां पर जो bond pairs हैं आप देख रहे हैं कि यह bond pairs कितने के बीच में है यह 90 degree के पूछ में इस लिए में रिपलसन जादा लगता है और यह लगता हूंपल की तरफ फुल हो जाएगा मतलब कुस हो जायगा यह किसक जाएगा यह कहें अब ऐसे में क्या होगा यह ड़ग आती और यह होती है 2.19 angstrom की और जो यह आप देख रहे हैं, ये 120 डिगरी में है, यो लिबल्सन कम होता है, इसलिए ये जो एक वर्टोरियल PCL बॉन्ड लेंथ है, वो होती है, इसका मदल थोड़ा से एल्लेगॉलर्टी को होती है, वैसे हम इसको बेंट रूल में पढ़ेंगे, और अच्छे से आगे कि कौन सब पे आएल से में सारे सिंग्मा बहुंद बनते हैं, पांच और फांच और हाइविड और्बिटर्स के साथ, अब हमाना राते हैं SF4 गे, SF4 का कौन फिरेशन लास्ट में आएगा 3S2 3P4 हो, तो इसका मतलब है कि ये है 3S2, 3P4 और 3BGO, तो इसका एक एल्लेटोर्न ये एक्साइटेशन नमर फस्ट है, तो यहां से रखन यहां पहुंच गया, तो अब आप देगा है कि 4 तो अनपेर्ड हो गए और एक लोन पेर्ड के फॉर्म में बचा हुआ है, ये 4 अनपेर्ड एलेक्ट्रॉन जो है, यहीं 4 फ्लारीन के साथ पेरिंग करेंगे और एक ये लोन पेर्ड रहेगा, ये लोन पेर्ड इस पोजीशन में रखा है, क्योंकि यह यहां होने से इसके और इसके बीच में 120 डिग्री का एंगल गारा जो काफी, रिपल्सन कम होगा, और ऐसे में यहां जाला इस्टेबल होगा, और इसका है और और अच्छी तरह से हम समझ होगे न, तो यहां तक जो इसका बनता है, यह कहनाता है, सी साव स्टक्चर, हिंदी में बहुती है, डैपली संदचना, मतलब बच्चों वो ऐसा दिखेगा, जैसे यह दो हैं और एक यह इस तरह से, जैसे बच्चों के जूलने का जो होता है, आप गार्डम में देखोगे एक डैपली बनी होती है, इसी साव, तो इस धर्वरी दर बैटके इस तरह से चबड़े, तो यह दो हो गए ऐसे और यह हो गया उपन मुची, और इस तरह से लोन पेर यहां पर आ जाता है, तो आप समझ गए कि इस तरह का इस श्रक्चर है, पिसी एफाइब ने जब कोई अब देखो बच्चो, नेक्स्ट एग्जामपल है, आई-एफ-3, आयोडी 53, एटोमिक नमबर यह कॉन्फिग्रेशन है, क्रिप्टोन, मतब 36, 4010, 46, 48 और 5, 53, अब हम इसका कॉन्फिग्रेशन ग्राउंड इस्टेट में देखें, तो 5S to 5P5, और 5PG, एक्साइटेशन फस्ट हुआ, मतलब आई-एफ-3 का फॉर्मेशन, फस्ट एक्साइटेशन से होता है, आई-एफ-5 का जो फॉर्मेशन होगा, वो सिकेंट एक्साइटेशन से होगा, और आई-एफ-7 में बनेगा, वो त्वर्ड एक्साइटेशन से बनेगा, मतल तो डू लॉन पेर्स दिख रहे हैं आपको बागी तीन नपेर्र है जो फ्लॉरीन के साथ इस तरह से पैरिंगे और यहां पर दो लॉन पेर्स होगए अब आता है किनका arrangement कैसा होगा तो वो इस तरह से होगा कि यह लॉन पेयर यहां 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 इतना कि इनके बीच वो बन पॉन्टी डिगरी का एंगल होगा इस इनका रिपल्सल कम होगा और लोगा इस्ट्रक्चर जादा स्टेवल होगा तो यह जो है आप देख रहे हैं टी सेफ दिख रहा है एक बोल उपर एक बोल नीचे और एक यह है यह है तो इसको बोलेंगे टी सेफ स्ट्रक्चर टी सर रचो समझे बच्चो इस तरह से लॉन पेयर एक्वाटोरियम पोजिशन में है मतलब यह आविक तल में है और यहां इ जान होगये एक कॉल्डा लिखेंगे एक्साइडेट इस तें करात। के यह सकते हैं यहाँ कि चौन पहते हैं चलुद्ट किशिवायेशन होता है इसको जिफिस प्लकाउम तो अब यह जो इस तरह से dual paired थे, तो ब्रोप्यारीन bonded हो गए, अब आता है कि इनका arrangement क्या होगा, तो इस तरह से dual paired भी आ देंगे, equatorial position में ताकि इनके पीछ में कम repulsion हो, और structure चागा, stable हो, और दो ब्रोप्यारीन एक्टम्स जो हैं, आप देख रहें, उपर नीचे bonded है, और य linear structure, तो यहां तक बास समझ गए होगे, तो यह था, इसके कौन सा hybridization समझा हमने यह, SP3D hybridization, जिसमें AS, 3P और 1D, इंडर्मिक्स के कुल मिला के 5 hybrid orbitals बनाती हैं, और regular structure है, C, south structure है, T, safe structure है, या फिर linear, यह डिपेंडि कर रहा है कि किसमें कितने lone pairs हैं, तो यहां तक बास समझ होगे, अब हम next video में इसके आगे कि hybridization लेंगे, तब तक के लिए नमस्कार बाइ, see you, see you again,